Hello friends, नमस्ते और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमारे YouTube चैनल पर। तो friends, umeed krti hu ki aap sab theek honge, अच्छे से होंगे। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि friends, जो हमारे बेबी बनीज़ होते हैं तो उनको हम कौन सा मिल्क हम प्रोवाइड करें अगर उनकी मदर किसी रीज़न की वजह से नहीं है। तो friends, चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। friends, हम सभी के मन में ये क्वेश्चन होता है कि क्या हम बेबी बनीज़ को काओ या बफलोज़ का मिल्क हम दे सकते हैं? तो इसका आंसर है नहीं, हम काओ या बफलोज़ का मिल्क हम नहीं दे सकते हैं। वो इसलिए क्योंकि जो बेबी बनीज़ होते हैं वो काओ और बफलोज़ का मिल्क डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं। तो friends, हम इस सिचुएशन में क्या करेंगे, क्योंकि हम अपने बेबी बनीज़ को काओ और बफलोज़ का मिल्क भी नहीं दे सकते हैं और उनकी मदर रैबिट भी नहीं है, तो इस सिचुएशन में हम क्या करें? तो friends, इस सिचुएशन में आप अपने बेबी बनीज़ को दे सकते हो गोट का मिल्क यानी बकरी का दूध। या तो आपके पास दो बनीज़ हैं जो कि बेबीज़ को डिलीवर कर चुके हैं, तो उनका भी यानी दूसरी मदर का जो दूध है वो भी आप अपने बेबी बनीज़ को पिला सकते हो। friends, अगर आपके पास गोट मिल्क अवेलेबल नहीं है और दूसरी मदर रैबिट भी नहीं है जिसे आप फीड करवा पाओ, तो इस सिचुएशन में आप यूज़ कर सकते हो किटन मिल्क रिप्लेसर। तो friends, आप ये यूज़ करके अपने बेबी बनीज़ को फीड करवा सकते हो। friends, जो किटन मिल्क रिप्लेसर है वो आपको किसी भी एनिमल मेडिकल शॉप पे मिल जाएगा, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। friends, अगर आपके घर के पास कोई भी एनिमल मेडिकल शॉप नहीं है जहाँ पे किटन मिल्क रिप्लेसर मिलता हो, तो आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हो। तो friends, I hope आपको पता चल गया होगा कि आपको अपने बेबी बनीज़ को कौन सा मिल्क देना है और कौन सा मिल्क नहीं देना है। तो friends, यही थी आज की वीडियो। umeed krti hu ki आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मेक श्योर इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो friends, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye friends, thanks for watching.